नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप घर पर गमलोगेंदर या फिर जमीन में अजवाइन के प्लांट को कटिंग से ग्रो कर सकते हैं उससे जुड़ोई सारी जानकर मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ कि कैसे आप अजवाइन के प्लांट को कटिंग से इजली ग्रो कर सकते हैं अपने अपने गर पर तो देखे दोस्तो मेरे पास यहाँ पर एक अजवाइन का प्लांट है जिसको मैंने यहाँ पर जमीन में लगाया हुआ था और देखे इसकी ग्रोथ काफी अच्छी हो रही है एक मन्त का ही प्लांट है एक मन्त में ही यह देखे आपको इसकी ग्रोथ दिखाई दे रही इतना साइज आप रखना चाहते हैं उतनी साइज गिया कटिंग लगा सकते हैं तो यहाँ पर देखे मैं 3-4 कटिंग आप अपनी कट कर लेता हूँ हाथों से इसको कट कर रहा हूँ कोई special tool की जरूद भी नहीं है कि हमें special tool से ही अपनी कटिंग को कट करना है आप simple हाथों से ही अपनी कटिंग को कट कर सकते हैं कटिंग का साइज अपनी मर्दी से आप 1 इंच रखना चाहिए 2 इंच, 3 इंच इतने भी आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं तो यहाँ पर मैं 2-3 इंच की अपनी कटिंग ले रहा हूँ यह गंबले का शाइज 6 से लेकर 12 तक आप गंबले साज रख सकते हैं और ध्यान रहें पॉर्ट के अंदर हमारा ड्रेनेज होल होना चाहिए आप देखे मैंने गंबले के अंदर पहले ही को लगाना है जो हमारी अजवाइन की कटिंग है यह गोगी तीन से चार इंची की कटिंग काफ़ी रहती है अजवाइन की आप देखे इसमें कज में की करना ना आप इसको अपनी गार्डन के अंदर गोई इसके लिए रूट हार्मोन साथ पाूडर ल्ट नहीं है simple आपको एक थोड़ा space बनाके अपनी cutting को place कर देना है मिट्टी के अंदर तो मैं जल देसे अपनी आपे 3-4 cutting आपे place कर देता हूँ और अपनी cutting place करने के बाद अब हमें इसे रखना है Saturday area में नी तो से 3 दिन तक हमें इसको Saturday area में रखना है उसके बाद हम इसको direct sunlight में रख देना है direct sunlight में क्या होगा इसकी जो cutting की growth होता हूँ काफी अच्छी रहेगी तो अब मैं अपने gum लेको 2 दिन के लिए Saturday day में रखोंगा और फिर इसको direct sunlight में रख दूँगा और फिर कुछ दिनों बाद इसकी में आपको update दिखाने वाला हूँ तो देखे दोस्तो आज अजवाइन की cutting को लगे हुए पूरे 10 दिन हो चुके हैं और 10 दिन की update मैं आपको दिखा रहा हूँ और देखे every cutting यहाँ पे मेरी successfully work कर रही है में leaf बनना start हो चुकी है आपको मर जाएगा उसको दूर रहेगा तो यह मिली बात थी कि कैसे आपको जोणी cutting को grow करना है कैसे आपको लगाना है अपने घर में गम लोग के अंदर तो आप इस तरीके से ही अपने घर में गम लोग के अंदर easily जोणी cutting को grow कर सकते हैं